तो जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Currentpuri में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, UPSI का जो है एग्ज़ाम हो चुका है, जो फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम था बारह तारीख का, मतलब आज का, तो दोस्तों वो हो चुका है और उसका एनालिसिस भी दोस्तों मैंने डाल दिया है। तो दोस्तों अब बहुत से लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि मैथ और रीजनिंग से में जो है किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। दोस्तों पूरा डिटेल में आप लोगों को बताने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आप लोगों का जो पेपर होगा इसमें आपको बहुत मदद मिलेगी अगर आप दोस्तों ये पूरा वीडियो देख लेते हैं तो। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैंने एक वीडियो बना दिया है और दोस्तों इसका जो है टेलीग्राम पर मैंने प्रोवाइड भी करा दूंगा। तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर दोस्तों आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, जहाँ से आपको पता चल जाएगा कि इस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले दोस्तों आपका ये क्वेश्चन आया था तीन बटे पाँच की घात एन बराबर इक्कीस बटे छः सौ पच्चीस है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो पूछा जा रहा था। तो दोस्तों इसका आंसर है चार। हालांकि दोस्तों मैं आप सभी को इसके जो आंसर है वो नहीं बताने वाला हूँ। हालांकि दोस्तों मैं आप सभी को ऐसे ही बताने वाला हूँ कि दोस्तों किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों ये कुछ शुरुआत में क्वेश्चन है जो आप देख लें, जहाँ पर दोस्तों बताया गया है इसका जो है आंसर कितना आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर दर दी गई थी छः परसेंट और यहाँ पर सी आई और एस आई का जो अंतर था वो छत्तीस और समय दो वर्ष। तो दोस्तों यहाँ पर इसका जो आंसर है वो होगा दस हज़ार। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन था अंडर रूट छः, फिर उस पूरे अंडर रूट के अंदर दोस्तों आप ये सवाल देख सकते हैं, डॉट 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 करके था। तो दोस्तों इसका जो आंसर आएगा आपका तीन आएगा, अगर आपने तीन किया होगा तो दोस्तों आपका ये सही होगा। तो दोस्तों ये अगला क्वेश्चन पूछा गया था x plus एक बटे एक्स बराबर पाँच। तो दोस्तों इस तरह का ये सवाल दिया गया था और इसका जो है आंसर पूछ रहा था। और दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पर औसत से लगभग चार क्वेश्चन पूछे गए, चार क्वेश्चन जो है आपके औसत से आए और दो से तीन क्वेश्चन आपके जो एलसीएम और एचसीएफ से दोस्तों पूछे गए। और दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर जो औसत है इस चैप्टर पर कुछ ज़्यादा फोकस करना है। और साथ साथ दोस्तों आपका जो परसेंटेज है, परसेंटेज से तो हालांकि आपको पहले से पता है कि यहाँ पर लगभग क्वेश्चन बन जाते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर भी तीन से चार क्वेश्चन पूछे गए। और दोस्तों कार्य समय है तो कार्य समय से लगभग आपके दो क्वेश्चन पूछे गए और सी I S I से दो क्वेश्चन पूछे गए। और लाभ हानि की अगर बात करें तो लाभ हानि से आपके जो है यहाँ पर तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। और मैथ में जो है यहाँ पर दस क्वेश्चन रीजनिंग से जुड़े हैं, मतलब मैथ के जो क्वेश्चन टोटल पूछे गए थे उनमें से लगभग दस क्वेश्चन ऐसे थे जो आपके रीजनिंग से जुड़े हुए थे। तो दोस्तों आप लोग इधर जो है टॉपिक देख लीजिएगा, जिससे ज़्यादा पूछे गए हैं उन पर आप फोकस कीजिएगा, क्योंकि जल्द ही आपका भी एग्जाम होगा। तो दोस्तों अगर अभी तक आपका जो है यहाँ पर एग्जाम सिटी नहीं पता चल पाया है तो दोस्तों इंस्टाग्राम पर आप हमें फॉलो करके वहाँ पर दोस्तों आप हमें अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है तो दोस्तों वो आप जब भेज देंगे तो मैं दोस्तों आप लोगों के पास स्क्रीनशॉट उसका भेज दूंगा, आपका जो एग्जाम सिटी और एग्जाम डेट होगा। तो दोस्तों आगे देख लेते हैं, चाल समय और दूरी से लगभग दो क्वेश्चन पूछे गए थे, साथ साथ अनुपात समानुपात से यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछे गए थे और क्षेत्रमिति से दो से लगभग तीन क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इसी तरह से दोस्तों अगला जो एक क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पर चार सौ बीस रुपये में एक वस्तु खरीदता है, तैंतीस परसेंट लाभ कमाने के लिए इसे कितने में बेचे, ये दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया था। इस तरह से आपके क्वेश्चन आए थे।
और यहाँ पर पाई चार्ट से लगभग आपके छः क्वेश्चन पूछे गए थे। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है पाई चार्ट। पाई चार्ट अगर अभी तक आपका टॉपिक क्लियर नहीं है तो उसे और भी क्लियर कर लीजिएगा।
तो दोस्तों अगर आगे बात करें तो यहाँ पर दोस्तों वृत्त से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो वृत्त का दोस्तों आपका एक क्वेश्चन पूछा गया था, ये भी लगभग आपके लिए इंपॉर्टेंट है। वृत्त भी दोस्तों आप पढ़ लें। साथ साथ दोस्तों कथन निष्कर्ष जो है इससे चार से पाँच क्वेश्चन आपके आए थे, तो ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर दोस्तों यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर इन इक्वलिटी से दोस्तों आपका ये क्वेश्चन पूछा गया था, एक क्वेश्चन आपका इन इक्वलिटी से आया था। अगर दोस्तों बात करें तो इस सीरीज, तो सीरीज से आपके लिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर पांच लगभग क्वेश्चन पूछे गए थे सीरीज से। तो दोस्तों अगर आगे बात करें तो पांचे के लगभग यहाँ पर लगभग यहाँ पर एक क्वेश्चन आया था पांचे का। और दोस्तों अगर आगे बात करें तो वर्गीकरण, वर्गीकरण से यहाँ पर तीन से चार क्वेश्चन पूछे गए थे। और साथ साथ जो ब्लड रिलेशन है तो यहाँ पर भी दोस्तों लगभग चार से पाँच क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। ब्लड रिलेशन भी दोस्तों आप लोगों के बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों अगर आगे बात करें तो दिशा दूरी, दिशा दूरी से तीन से चार क्वेश्चन आपके बनते थे, तो दोस्तों यहाँ पर पूछे भी गए थे। और कोडिंग डिकोडिंग से तीन से चार क्वेश्चन आए थे, ये भी दोस्तों आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आगे बात करें तो डी I, D I से दोस्तों पाँच से छः क्वेश्चन पूछे गए थे। और दोस्तों अगर आगे बात करें तो यहाँ पर वेन डायग्राम, वेन डायग्राम से दोस्तों दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए। और साथ साथ दोस्तों अगर यहाँ पर आगे बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जो आगे कैलेंडर से क्वेश्चन पूछे गए थे तो बारह मार्च उन्नीस सौ पचानवे को रविवार था, तो पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को कौन सा दिन होगा, ये क्वेश्चन दोस्तों आपका कैलेंडर से पूछा गया था। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और ये जो है जानकारी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। अगर आप दोस्तों इस पीडीएफ को टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करके देख लेंगे तो दोस्तों आप लोगों को ये अंदाजा लग जाएगा कि किस टॉपिक से कितने प्रश्न आ रहे हैं। हालांकि मैंने दोस्तों आपको डिटेल में एकदम बता दिया है कि किस टॉपिक से कितने प्रश्न आ रहे हैं। दोस्तों उसी हिसाब से आप लोगों को अपनी पढ़ाई पर फोकस करना है और दोस्तों एग्जाम को क्लियर करना है। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care. और अगर आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।